नमस्कार, मैं Dr Ashish Arya MBBS। आज हम बात करेंगे कि Diabetes में हमें idli sambhar खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। Diabetes में कोई भी भोजन यानी खाने की चीज़ फायदा करेगी या नुकसान करेगी, ये चार बातों पर निर्भर करता है। हम जो भोजन ले रहे हैं उसकी मात्रा कितनी है, उसमें जो पौष्टिक तत्व हैं उसकी ज़रूरत Diabetes में कितनी होती है, हम उस भोजन को एक दिन में कितने बार लेते हैं, हफ्ते महीने में कितने बार लेते हैं और साथ साथ उसके साथ हमारे खाने में और कौन-कौन सी चीज़ है। जितनी मात्रा में एक सामान्य व्यक्ति idli sambhar लेते हैं उतनी मात्रा में अगर Diabetes में idli sambhar लिया जाए तो ये Diabetes में बहुत बहुत फायदा करेगा। Idli sambhar में वो सभी पौष्टिक तत्व सही मात्रा और सही प्रतिशत में होते हैं जो कि Diabetes को नियंत्रित रखने के लिए और ठीक करने के लिए और स्वस्थ रहने के लिए जरूरी होते हैं। Idli sambhar में दूसरे भोजन की तुलना में कैलोरी कम होती है और कम कैलोरी में भी आसानी से पेट भर जाता है, इच्छा भी पूरी हो जाती है और साथ-साथ कम कैलोरी में हमें दूसरे पौष्टिक तत्व बहुत आसानी से मिल जाते हैं जो कि Diabetes को नियंत्रित रखने के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। Idli sambhar में कैलोरी कम होने के साथ-साथ ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी कम होता है, 45 के नीचे होता है और साथ-साथ इसमें फैट की मात्रा भी ना के बराबर होती है। अगर हम शाकाहारी हैं तो हमें ये बात पता होनी चाहिए कि idli sambhar में सबसे अच्छा नेचुरल प्रोटीन मिलता है जिसमें सभी अमीनो एसिड्स होते हैं। Diabetes टाइप 2 का प्रमुख कारण होता है खाने में प्रोटीन से जो कैलोरी का प्रतिशत है उसकी कई सालों से कमी, और idli sambhar में जो प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत रहता है वो होता है 17 से 20 प्रतिशत, जो कि Diabetes को नियंत्रित रखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। Idli sambhar में आयरन भी बहुत अच्छी मात्रा में रहता है। जिनको Diabetes के साथ हीमोग्लोबिन की कमी भी है तो उनके लिए idli sambhar बहुत बहुत फायदा करेगा। Idli sambhar बहुत आसानी से डाइजेस्ट होता है, इसमें कम कैलोरी होती है, कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है और साथ साथ कैल्शियम की मात्रा भी बहुत अच्छी होती है और कैल्शियम की कमी कई लोगों को होती है और इसको सही करने के लिए idli sambhar हमें लेना चाहिए। 3 से 4 इडली हो, एक कटोरी सांभर हो, इतनी मात्रा में हम idli sambhar रोज ले सकते हैं। इतनी मात्रा में मात्र 200 कैलोरी ही होती है। और अगर हम हफ्ते में एक या दो बार लेते हैं तो हम थोड़ा बहुत idli sambhar ज़्यादा भी ले लेंगे तो फायदा ही करेगा, नुकसान नहीं करेगा। तो हमें यह बात ध्यान रखना है, idli sambhar Diabetes में और कई बीमारियों में बहुत बहुत फायदा करता है। Thank you.